जी हाँ, नमस्कार। Knowledge with NaveenLamba just enjoy study YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। पद्म पुरस्कार, आज का हमारा टॉपिक क्या है? पद्म पुरस्कार 2021। इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। देखो, पद्म पुरस्कार जिन्हें वर्ष उन्नीस सौ चौवन में स्थापित किया गया था, यानी कि पहली बार उन्नीस सौ चौवन में स्टार्ट किया था पद्म पुरस्कार देना। इसकी घोषणा हर वर्ष, हर साल गणतंत्र दिवस के अवसर पर की जाती है। हर वर्ष गणतंत्र दिवस पर इनका डिस्ट्रीब्यूशन होता है, घोषणा की जाती है कि किन किन लोगों को पद्म पुरस्कार मिलने हैं। ओके, किस किस साल में पद्म पुरस्कार नहीं दिया गया था? तो वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ उनासी, उन्नीस सौ तिरानवे और उन्नीस सौ सत्तानवे, इन चार वर्षों में कोई भी पद्म पुरस्कार डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया गया था। बाकी उन्नीस सौ चौवन से स्टार्ट हुआ था और आज तक रेगुलर देते आ रहे हैं भारत की, भारत सरकार के द्वारा। पद्म पुरस्कार भारत रत्न के बाद दूसरे नंबर का पुरस्कार है। सबसे टॉप में अगर कोई पुरस्कार है हमारे देश भारत में तो वो है भारत रत्न। इस वर्ष 2021 में किसी को भी भारत रत्न नहीं दिया गया। कोई भी ऐसा कैंडिडेट नहीं था जिसे भारत रत्न मिला। इस बार जो 26 जनवरी 2021 को पुरस्कारों का वितरण हुआ वो हुआ पद्म पुरस्कारों का। तो पद्म पुरस्कार कितने प्रकार का होता है? तीन प्रकार का। देख लेते हैं इसमें क्या क्या है। पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्म श्री। गणतंत्र दिवस 2021 के मौके पर सात हस्तियों को पद्म विभूषण, दस को पद्म भूषण और 102 को पद्म श्री पुरस्कार देने का ऐलान किया गया था। इन पद्म पुरस्कारों को पाने वालों में उनतीस महिलाएँ शामिल हैं, दस विदेशी लोग शामिल हैं, प्रवासी भारतीय और एक व्यक्ति ट्रांसजेंडर भी है इसमें। इन्हीं 119 लोगों में टोटल कितने हैं? 119। कैसे? सात पद्म विभूषण, दस पद्म भूषण और 102 पद्मश्री। तो इन 119 लोगों में 16 लोग वो हैं जिन्हें मरणोपरांत पद्म पुरस्कार दिया गया है। तो अभी ये जान लेते हैं किन लोगों को पद्म विभूषण, किन को पद्म भूषण और किन को पद्म श्री पुरस्कार मिला है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही जरूरी है इनको जानना। अगर आप याद ज्यादा नहीं भी कर सकते, हल्का सा हिंट आएगा, आप ऑटोमेटिक कैच कर जाएँगे। तो इसलिए देखते हैं इनका नाम। पद्म विभूषण किन किन को मिला है? सात लोगों को। सबसे पहले मिला है, पहला व्यक्ति है जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे। तो इनको कौन सा अवार्ड मिला है? पद्म विभूषण। दूसरे कौन है? सिंगर है, यानी कि गायक है, एस पी बाला सुब्रमण्यम, तमिलनाडु के रहने वाले हैं। इनको मरणोपरांत इस पुरस्कार से नवाजा गया है। तीसरे नंबर पर कौन है? डॉक्टर मोनप्पा हेगड़े, मेडिसिन के क्षेत्र में इनको दिया गया है और कर्नाटक के रहने वाले हैं। चार नंबर पर कौन है? श्री नरेंद्र सिंह कपानी, ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ़ अमेरिका के हैं और विज्ञान और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में इन्हें दिया गया है। इनको ये जो पुरस्कार मिला है मरणोपरांत मिला है। नेक्स्ट, मौलाना वहीदून वहीदून खान, ये दिल्ली के रहने वाले हैं और इनको भी पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया है। छह नंबर पर कौन है? यह है बीबी लाल, ये एक पुरातत्वविद है और ये भी दिल्ली के रहने वाले हैं। और सातवें कौन है? सातवें है सैंड कलाकार, यानी कि जो रेत से कलाकारी करते हैं, साथ में कुछ मूर्तियाँ बनाते हैं, डिजाइनर है, इन कलाकार को मिला है, ये उड़ीसा के रहने वाले हैं और इनका नाम क्या है? सुदर्शन साहू। तो सात लोग आपने देख लिए हैं, इनका एक स्क्रीनशॉट लेके रजिस्टर में पक्का नोट करना, दो बार लिखेंगे याद हो जाएगा, दो बार पढ़ेंगे, एग्जाम में आने के पूरे पूरे चांस है। नेक्स्ट, पद्म भूषण। पद्म भूषण मिला है दस लोगों को। इनमें पहला कौन है? पहला है कृष्णन नायर शांत कुमारी, जिनको कला के क्षेत्र में मिला है और ये केरला की रहने वाली है। दो नंबर पर कौन है? यह है असम के पूर्व मुख्यमंत्री तरुण गोगोई, उनको मरणोपरांत इस पुरस्कार से नवाजा गया है। पद्म भूषण पुरस्कार है ये, ठीक है। अगर हम बात करें कि सबसे सर्वोच्च पुरस्कारों में पद्म भूषण का कौन से नंबर का पुरस्कार है ये, तो ये तीसरे नंबर का है। कैसे? एक नंबर पे आ जाता है भारत रत्न, दो नंबर पर आ जाता है पद्म विभूषण, तीन नंबर पे आ जाता है पद्म भूषण और चार नंबर पे आता है पद्म श्री। ओके, नेक्स्ट दस सीरियल नंबर टेन, चंद्रशेखर कंबरा, इनको साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में मिला है और ये कर्नाटक के रहने वाले हैं। अगला पद्म भूषण किसे मिला है? यह है पूर्व लोकसभा अध्यक्ष कौन? सुमित्रा महाजन, मध्य प्रदेश की रहने वाली है सुमित्रा महाजन जी। नेक्स्ट, नृपेंद्र मिश्रा, इनको भी मिला है पद्म भूषण और ये रहने वाले कहाँ के हैं? उत्तर प्रदेश के। ये कौन है? ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के पूर्व प्रधान सचिव रह चुके हैं, इन्हें भी पद्म भूषण से नवाजा गया है। नेक्स्ट, रामविलास पासवान, ये पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं, इनको मरणोपरांत पद्म भूषण अवार्ड दिया गया है, जो कि बिहार के रहने वाले हैं। नेक्स्ट, केशुभाई पटेल, यह है गुजरात के रहने वाले और इनको भी मरणोपरांत ये पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट है धर्मगुरु कबले सादिक, इनको भी मरणोपरांत ये पुरस्कार दिया गया है और उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं। अगर आप नाम भी जान लेंगे, नाम भी हल्का याद रहेगा, हिंट भी मिलेगा, तो ऑटोमेटिक आप क्लिक करके आएँगे और आपका एक नंबर पक्का हो जाएगा।
नेक्स्ट है रजनीकांत देवीदास, इन्हें उद्योग के क्षेत्र में मिला है और महाराष्ट्र के रहने वाले हैं। अगले हैं हरियाणा के रहने वाले तरलोचन सिंह, इन्हें पब्लिक अफेयर्स में मिला है और ये कहां के रहने वाले हैं? हरियाणा के। तो हमारे कितने हो गए? पद्म भूषण के 10 हो गए। अभी नेक्स्ट आते हैं पद्मश्री के 102 लोग। इनके नाम मैं पढ़ के आपको नहीं बताऊंगा, उसमें ज्यादा टाइम वेस्ट होता है। आप स्क्रीनशॉट लें और याद करते रहें या वीडियो को पॉज करें और उस चीज को आराम से पढ़ें। चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। ऐसा है दोस्तों, अगर आपको लगता है कि मैं आपके लिए थोड़ी बहुत मेहनत कर रहा हूं, आपके लिए भी अपने लिए भी, तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये तो बस एक शुरुआत है, आगे आगे बहुत कुछ लेके आने वाला हूं मैं। ओके, thank you. यहां पर हमारे पद्म पुरस्कार 2021 की जो जानकारी थी वो समाप्त होती है। Thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।